Yes, so hello everyone, Hitesh here and today we're gonna talk about the movie called Mad Max Fury Road जो कि है Mad Max Saga का second part according to my chronological order क्योंकि जो अभी 2024 में आया था वो बेसिकली प्रीक्वल था, इसलिए थोड़ी देर पहले मैंने उसे एक्सप्लेन करके ऑलरेडी चैनल पर वीडियो क्लिप्स के साथ एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आप चाहें तो पहले उसे चेकआउट कर सकते हैं, क्योंकि इस मूवी की जो स्टोरी है ये कंप्लीटली उस मूवी के एंड होने के ठीक बाद से ही शुरू होती है। So now without wasting any time चलिए डायरेक्टली आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। दुनिया न्यूक्लियर वॉर के चलते पूरी तरीके से बर्बादी की कगार तक पहुंच चुकी थी। रहने के लिए ना ही कोई अच्छा ठिकाना था और ना ही कोई डेवलप्ड जगह, यानी कि पेड़ पौधे पानी वगैरह सब कुछ सूख चुका था, हर जगह सिर्फ पहाड़ी थे। और यहाँ पर हम इस कहानी के one of the lead character Max को देख पाते हैं, जो कि पेशे से पहले एक पुलिस वाले हुआ करते थे, मगर अब जब हालात सब कुछ बिगड़ चुके हैं तो वो सिर्फ अपने जीने के लिए इधर उधर से जुगाड़ पानी करके काम चला रहा होता है कि इतने में ही कुछ आदमखोर उसके पीछे पड़ जाते हैं। अब यहाँ पर बहुत तगड़ा चेस सीक्वेंस आता है, ये लोग उसकी गाड़ी को एक धमाके से गिरा देते हैं और फिर उसे पकड़कर अपने कबीले में ले जाते हैं, जिसके बाद उसके पीठ पर टैटू कर दिया जाता है कि he is the universal donor with O positive blood group, मतलब इस ग्रुप के लोग किसी को भी खून दे सकते हैं। अब ये जो बीमारी यहाँ पर फैली होती है, मतलब लोगों की हड्डियों में जो जहरीली बीमारियां फैल चुकी होती है, इस वजह से इनका कलर जो है डिम हो चुका होता है, मतलब रेड ब्लड सेल्स खत्म हो चुके होते हैं, ये पूरी तरीके से व्हाइट व्हाइट हो चुके होते हैं और इन्हें जीने के लिए इंसानी खून की जरूरत पड़ती रहती है। तो ये मैक्स को बीइंग अ ब्लड बैंक बनाकर उससे अपनी बॉडी में खून की आपूर्ति पूरी करते हैं। इसी बीच एक बार उसको मौका मिलता है भागने का, तो वो भागते भागते ढेर सारे दरवाजे खोल कर जब आगे निकलता है तो देख पाता है कि ये तो भाई एक पहाड़ी की चोटी पर है जहां से गिरने पर डायरेक्ट मौत है। तभी लोग आकर इसे पकड़कर वापस ले जाते हैं। Then scene shift होता है कहानी के वीरानगढ़ पर। अब जो पुरानी मूवी यानी कि इसके furiosa वाली में मैंने आपको बताया था कि वीरानगढ़ को टोटल तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। एक है अर्श किला, दूसरा है बुलेट बाग और तीसरा है डीजलगढ़। वेल इंग्लिश में इनके नाम अलग हैं। बुलेट बाग का नाम है बुलेट फार्म और वहीं डीजलगढ़ का नाम है गैस टाउन। अर्श किले को ये लोग ग्रीन आइलैंड बोला करते थे। तो यहाँ पर जो इमॉर्टन जो है, जिसके पास में यहाँ की पूरी पानी, फसलें, पेड़ पौधे और बड़ी ऊंची पहाड़ी का कब्जा जो इसने जमा रखा है, इस वजह से सभी लोग इसके नीचे दबे हुए हैं। कोई भी इसके खिलाफ आवाज नहीं उठा सकता। और जब इसका मन होता है ये थोड़ा बहुत पानी छोड़ता है और लोगों को रेंगता हुआ देखकर बड़ा ही खुश होता है। मगर इन्हें भी कुछ कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि खुद की गाड़ियां चलवाने के लिए फ्यूल, वहीं लोगों से लड़ने के लिए बम गोले बारूद। तो आज इनका दिन होता है डीजलगढ़ में जाकर के वहां से एक पूरा टैंकर भर के फ्यूल लेकर आने का। और इनका जो ट्रक चला रही होती है ये बंदी होती है अपनी Furiosa, जिसकी बैक स्टोरी इसके प्रीक्वल में बहुत अच्छे तरीके से ऑलरेडी एक्सप्लेन है। मगर रास्ते में आगे जाते वक्त वो अपने पुराने घर यानी कि हरी घाटी में जाने की कोशिश करती है। अब बीइंग अ लीडर हर किसी को उसकी बात माननी ही थी, इसका नाम होता है इस मूवी में जुनूनी। तो सारे लोग उसकी बात मानकर पूरब की ओर मुड़ जाते हैं और वहां से आगे हरी घाटी की ओर अपना रुख कर लेते हैं। मगर दूर से इमॉर्टन जो और उसके बाकी के लोग उसे दूरबीन से देख लेते हैं कि भाई आखिर हमारी जुनूनी ने, मतलब कि जो जंगी दस्ते की कमांडर थी, उसने अपना डायरेक्शन कैसे बदला। तो यहाँ पर इमॉर्टन जो अपने जो वॉर बॉयज होते हैं उन्हें एक्टिवेट कर देता है, इंडिकेशन दे देता है कि जा करके जुनूनी को पकड़ो। अब उनके जो ये लोग हैं ये इमॉर्टन के लिए मरने तक को तैयार हैं और खुद को वो उसके लिए कुर्बानी देना मतलब जन्नत में जाने का रास्ता समझते हैं। तो अब हर कोई उसके लिए अपनी अपनी गाड़ियों को उठाकर तैयार हो जाता है। लेकिन यहाँ पर एक शख्स होता है जिसका नाम होता है नक्स, वो बहुत ज़्यादा बीमार होता है, अपने ब्लड की कमी उसकी पूरी हुई नहीं होती है, मगर इमॉर्टन जो का आदेश आ गया तो अब वो भी तैयार हो जाता है अपने ब्लड बैंक को गाड़ी के आगे टांग करके फ्यूरी को पकड़ने के लिए। अब ये जो चेज सीक्वेंस है ये लिटरली एपिक है, क्योंकि इस मूवी के सचमुच वीएफएक्स 2015 के हिसाब से काबिल तारीफ है। एंड एज यूजुअल मैं हमेशा की ही तरह तगड़े वीएफएक्स, सीजीआई और ग्राफिक्स वाली मूवीज लेकर आता हूं, क्योंकि मुझे खुद भी यार ये एक्सप्लेन करने में बड़ा मजा आता है। इन मूवीज में बाकी मूवीज के मुकाबले ज्यादा लोग, ज्यादा टीम, ज्यादा प्रोडक्शन, ज्यादा कास्ट, इसी के साथ में तगड़ा काम दिखाई पड़ता है। एक नॉर्मल कॉन्वर्सेशन में जहां दो लोग बातचीत कर रहे होते हैं, वहीं पर एक ऐसा एपिक फाइट सीक्वल या फिर कोई एक ऐसा चेज सीक्वेंस दिखाया जाता है जहां पर आंखों को खुशी मिलती है। And that's why these movies like जिनमें ज़्यादा सीजीआई होते हैं वो हमेशा मेरी प्रायोरिटी रहती है। Now coming back to the main story again, यहाँ पर जुनूनी के पीछे सब लोग पड़े होते हैं, बांध रखा होता है मैक्स को आगे, और ये अपनी गाड़ी फुल भगाते हुए उसे जान से मार देना चाहते थे ताकि इमॉर्टन जो के सामने उन्हें एक अच्छी उपलब्धि मिल सके, वो जन्नत में जा सके। लेकिन तभी सामने से एक बहुत बड़ा तूफान आने लगता है। फ्यूरी बिना रुके फुल स्पीड में अपना engine one and engine two start करके उस चलते बवंडर के अंदर घुस जाती है। नक्स जानता था कि अगर ये मौका उसके हाथ से गया तो वो इमॉर्टन जो के सामने कभी भी जन्नती दरवाजे में नहीं जा पाएगा, इसीलिए वो भी बिना कुछ सोचे समझे सीधा कूद जाता है उस बवंडर में और जाते वक्त अपनी गाड़ी के सारे फ्यूल वगैरह टैंक ओपन कर देता है, जिससे गाड़ी में पूरे तरीके से तेल भर जाता है और फिर खुद को ब्लास्ट करवा के फ्यूरी का ट्रक वहीं रुकवा देना चाहता होता है। लेकिन जब मैक्स की नजर उस पर पड़ती है कि साला खुद भी मरेगा मुझे भी मरवाएगा, तो वो उसे ऐसा करने से रोक देता है और इसी चक्कर में उनकी गाड़ी सामने की रेत में धंस जाती है। Then scene shift होता है इवनिंग में और हम देख पाते हैं कि अब बवंडर शांत हो चुका है। जब मैक्स उठता है तो देख पाता है कि नक्स की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, काइंड ऑफ बेहोश हो चुका होता है वो, और वो अपनी नली काटने की कोशिश करता है लेकिन वो नली उसकी जंजीर से कनेक्टेड होती है, इसलिए एट the end max खुद नक्स को उठा करके आगे का रास्ता तय करता है। वहीं हम आगे का सीन देख पाते हैं जहां इस वक्त फ्यूरी के साथ में पांच और लेडीज होती है जो कि अनफॉर्चुनेटली इमॉर्टन जो की वाइफ्स ही होती है, जिनका काम था उससे सेक्स करवा करके हेल्दी बच्चे पैदा करना। अब इसके पीछे भी एक छोटी सी बैक स्टोरी है जो कि हमें 2024 वाली मूवी में देखने को मिली थी। डेमेंटर ने आकर इमॉर्टन को बुरा भला कह दिया था और बोला था कि क्या तेरे बच्चे भी तेरी ही तरह बदसूरत निकलेंगे, और यही रीजन था कि बार बार इमॉर्टन जो अच्छी वाइफ्स के साथ में अच्छे बच्चों को पैदा करना चाहता था जो कि सुंदर दिखे। तो खैर फ्यूरी ने उन पांचों को बचाने के बारे में सोचा था, लेकिन अब मैक्स बीच में आ चुका था। मैक्स ये चाहता था कि उसे पहले पानी पिलाओ, उसकी हथकड़ियां वगैरह खोलो और उसे उसके रास्ते भेज दो। मगर फ्यूरी जानती थी कि अगर ये बंदा पकड़ा गया तो ये मॉर्टन जो को जाकर सच्चाई बता देगा और वो सारी की सारी टीम हमारे पीछे फिर से लग जाएगी, इसलिए इन दोनों के बीच में कड़क फाइट होती है। मगर एट the end max में ज्यादा ताकत होती है तो वो फ्यूरी का ट्रक लेकर वहां से भाग जाता है, लेकिन थोड़ी ही दूर बाद जाकर उसका ट्रक रुक जाता है। और ऐसा इसीलिए हुआ था क्योंकि फ्यूरी ने उस पूरे ट्रक में खुद के सीक्वेंस सेट कर रखे होते हैं। अब ये पांचों छह लड़कियां भागते हुए आती है मैक्स के पास में और कहती है कि हमें भी इस ट्रक में बैठा लो और इस ट्रक का सीक्वेंस ओनली मैं ही जानती हूँ, अगर मैं इसे नहीं चलाऊंगी तो हम आगे तक नहीं बढ़ पाएंगे क्योंकि पीछे से इमॉर्टन की पूरी टीम आ रही है, अगर ज्यादा देर यहाँ पर वेस्ट करी तो सबके सब मारे जाएंगे। अब ना चाहते हुए भी मैक्स को उन सभी को ट्रक में बिठाना पड़ता है और ये लोग अपनी अलग जर्नी पर निकल जाते हैं। तो मैक्स इससे रास्ते में पूछता भी है कि आखिर तुम जाना कहाँ चाहती हो, जहां पर furiosa बताती है कि मैंने बचपन में हरी घाटी के बारे में जाना था, मतलब मैं वहीं से ही आई थी, मुझे यहाँ पर रहते हुए टोटल सात हजार दिन हो चुके हैं, मेरे साथ में मेरी माँ भी थी मगर वो शुरुआत के तीन दिनों में ही मारी गई। मैंने वहां पर जाने की कई बार कोशिश करी मगर हर बार कोई ना कोई दिक्कत आ जाती थी। इस बार मुझे जंगी टैंक मिला है अकेले ड्राइव करने के लिए, तो मैंने सोचा इससे बेहतर मौका और कौन सा हो सकता था, इसलिए मैं आज अपनी और अपने साथ साथ इन बाकी लड़कियों की आज़ादी के लिए निकली हूँ। अब इनकी एक तरफ ये बातचीत चली रही थी कि तभी पीछे से नक्स आ जाता है। तो बेसिकली जब तूफान में वो गिरा था तो सिर्फ बेहोश हुआ था, मरा नहीं था। तो यहाँ पर आकर उसने अपने असली रंग ढंग दिखाने स्टार्ट कर दिए होते हैं। वो इमॉर्टन जो के लिए खुद को बहुत ही काम का बंदा साबित करवाना चाहता था, तो यहाँ पर अच्छी खासी फाइट होती है मगर मैक्स उसे धो पीट कर रास्ते में ही पटक देता है। अब ये लोग पहुंचते हैं एक पहाड़ी दर्रे पर। ये वो लोग थे जिनके साथ में फ्यूरी ने ऑलरेडी तीन हजार गैलन फ्यूल की डील करी होती है ताकि वो उसे यहाँ से निकलने दे। अब ये जो पहाड़ी दर्रे के लोग होते हैं इनके गैंग का नाम होता है गिद्ध गैंग, और इन्होंने पहाड़ों में ढेर सारे डायनामाइट लगा रखे होते हैं कि अगर कोई भी आएगा जाएगा तो उन्हें इनकी परमिशन लेना इंपॉर्टेंट होगा। तो यहाँ फ्यूरी बाकी सभी को ट्रक के अंदर छिप जाने के बारे में कहती है और बोलती है बाहर मत आना, और अगर मुसीबत हुई तो मैं जोर से चिल्लाऊंगी, मैक्स फटाफट से इस ट्रक को लेकर के यहाँ से निकल जाना। Then वो बाहर आकर गिद्ध गैंग से डील करती है कि जैसा तुमने कहा था कि तुम्हें तीन हजार गैलन फ्यूल चाहिए वो मैं लेकर आई हूँ, अब मुझे यहाँ से जाने दो।
जबकि उनके लीडर का कहना था कि तुमने कहा था तुम्हारे पीछे सिर्फ दो तीन गाड़ी आएगी, तुम्हारे पीछे तो पूरा का पूरा काफिला आ रहा है, जिनमें खुद अर्श किले का लीडर इमोर्टन जो और बुलेट बाग का लीडर एस्क्रॉटस मौजूद है। ये रास्ता हमें यहीं पर बंद करना पड़ेगा। अब जैसे ही उसे रास्ता बंद करने की पता चलती है तो वो मैक्स को कहती है कि यहाँ से गाड़ी भगाओ। अब मैक्स फुल स्पीड के अंदर उस ट्रक के दोनों इंजन खोल करके वहां से निकलने की कोशिश करता है। इसी बीच यहाँ पर गिद्ध गैंग के लोगों ने बहुत बड़ा ब्लास्ट कर दिया था, तो पहाड़ी दर्रा पूरी तरीके से बंद हो जाता है। इस वजह से इमॉर्टन को आता है बहुत ज्यादा गुस्सा। अब यहाँ पर उसके दो तीन बेटे भी होते हैं, जैसे कि रिक्टस और मो। तो ये लोग एक हैवी टायर वाली रॉक ट्रक को लेकर के निकल पड़ते हैं इनके पीछे। इसी बीच रास्ते में इन्हें नक्स भी मिल जाता है, तो ये लोग नक्स को ये टास्क देते हैं कि कैसे भी करके इनकी गाड़ी रुकवा, ब्लास्ट कर, कुछ भी कर, मुझे मेरी पांच बीवियां वापस चाहिए। तो नक्स बात मान करके मतलब जन्नती दरवाजे में पहुंचने की ख्वाहिश लेकर पहुंचता है इनके ट्रक पर, मगर रास्ते में आए धचकों भाटों इनकी वजह से उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो अपना काम ठीक से पूरा नहीं कर पाता। अब आगे बढ़ते बढ़ते इन्हें रात हो जाती है और रात में जो नक्स है उसकी पूरी तरीके से हिम्मत टूट जाती है, क्योंकि एक तो वो पहले से ही बीमारी से ग्रसित होता है, उसकी हड्डियों में ऑलरेडी वायरस होता है, ऊपर से वो अपने अन्नदाता यानी कि इमॉर्टन जो का दिया गया काम भी नहीं कर पाया था, तो वो पूरी तरीके से हताश हो गया था। जहां पर एक लड़की मतलब जो होती तो है इमॉर्टन जो की वाइफ, मगर पीछे आकर उसे थोड़ा दिलासा देती है कि कोई बात नहीं, तुम अपना काम पूरा नहीं कर पाए तो तुम हमारा साथ जरूर दे सकते हो। जिसके बाद अब वो इनकी टीम में मिल जाता है। अब रात में क्या होता है कि आगे जाते वक्त बहुत सारा दलदली इलाका आता है। अब ये जो दलदली इलाका है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ये मैं आपको आगे बताऊंगा क्यों। इनका ट्रक होता है भारी, तो टायर्स वगैरह फंस जाते हैं कीचड़ में। अब टायर्स को निकाले कैसे, तो ये सारे के सारे उतर कर कभी किसी गाड़ी का दरवाजा टायरों के बीच में फंसाते हैं, कभी किसी पेड़ के साथ चेन बांध कर ट्रक को आगे लेकर जाते हैं। लेकिन इतने में ही बुलेट बाग का लीडर एक्रोटस इनके पीछे पड़ जाता है, वो भी अंधाधुंध गोलियां चलाते हुए, जहां पर मैक्स इन सभी से कहता है कि तुम इस ट्रक को कैसे भी करके थोड़ा आगे लेकर जाओ, उसे मैं देखता हूँ। और फिर वो एक तेल का पीपा लेकर उल्टी दिशा में चला जाता है उसका मुकाबला करने के लिए। थोड़ी देर बाद में वहां एक धमाके की आवाज आती है। Furiosa को लगता है कि शायद वो मारा गया, मगर जब वहां से एक शख्स आता हुआ दिखाई पड़ता है तो मालूम चलता है कि मैक्स ने उनकी पूरी गाड़ी को तबाह कर दिया और उनके ढेर सारे हथियार खुद साथ में लेकर इनके पास आ गया। अब यहाँ से अगेन इनकी जर्नी स्टार्ट होती है और काफी दूर चले आने के बाद में इन्हें एक टावर दिखाई पड़ता है जहां पर एक जिंदा इंसान मौजूद था। फ्यूरी नीचे उतरकर उसे कहती है कि क्या ये हरी घाटी है, मैं अपने घर आ चुकी हूँ, मैं जवाजा की बेटी हूँ। इस बात को सुन करके वहां पर ढेर सारे बाइकर्स आ जाते हैं। ये सारी की सारी लेडीज ही होती हैं, जो कि बताती है कि फ्यूरी शायद तुम गलत जगह पर आ गई, हरी घाटी अब बची ही नहीं, क्योंकि जिस दलदली इलाके से तुम आई हो ये वही हरी घाटी थी जो कि अब पूरी तरीके से बर्बाद हो चुकी है। पानी पूरी तरीके से नमकीन हो चुका था और धीरे धीरे करके हवा के बवंडरों ने उसे कीचड़ रेगिस्तान में बदल दिया। अगर जीना चाहती हो तो वापस से वहीं लौट जाओ जहां से आई हो। इन बातों को सुनकर फ्यूरी का पूरा का पूरा मोरल डाउन हो जाता है, क्योंकि उसने इतने सालों से इतनी मेहनत करके, इतने लोगों को गवा कर, इतनी जंगें लड़कर हरी घाटी तक आने का डिसाइड किया था और अब उसे पता चल रहा है कि हरी घाटी तो पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है। यहाँ फ्यूरी के घुटने टिक चुके थे, मतलब एक तरीके से हताश हो चुकी थी। लेकिन तभी मैक्स उसे थोड़ा सा हौसला बनाता है और कहता है कि अगर जीने की चाह रखनी है तो या तो सीधे जाओ, 160 दिनों का सफर करो और फिर आगे पानी या खेत वगैरह मिले ना मिले इसकी कोई गारंटी नहीं, और या फिर वापस से अर्श के लिए जाते हैं क्योंकि इस वक्त वहां पर कोई पहरेदार नहीं होगा और जैसे ही इमॉर्टन जो है उसके बेटे वगैरह आएंगे तो हम उन पर हमला कर देंगे, जिससे पूरी की पूरी सत्ता हथियाने में हम कामयाब हो जाएंगे। खैर ये प्लान था तो थोड़ा मुश्किल, मगर ये सभी उस प्लान के लिए हाँ कर देते हैं। अब नेक्स्ट मॉर्निंग ये निकल जाते हैं वापस उल्टी दिशा में अर्श के लिए जाने के लिए, लेकिन रास्ते में इनका सामना हो जाता है इमॉर्टन जो और इसी के साथ उसके बाकी सभी जंगी दस्ते यानी कि वॉर बॉयज से। अब यहाँ पर कहानी में अगेन बढ़िया वाले सीजीआई, बहुत ही शानदार वीएफएक्स का इस्तेमाल हुआ है। मुझे सबसे फेवरेट लगा इस कहानी में जो ट्रक के आगे बजाता है बंदा गिटार वो, क्योंकि उसकी गिटार में से आग भी निकल रही थी और काइंड ऑफ अपनी टीम को बूस्टअप देने के लिए पूरा ये म्यूजिकल माहौल सेट किया गया था। अब यहाँ पर ढेर सारी लड़ाई होती है, ढेर सारी गाड़ियां जो कि वॉर टैंक के सामने टिक नहीं पाती है वो ब्लास्ट होती जाती है। एट the end इमॉर्टन जो की गाड़ी इनके बहुत ही ज्यादा करीब होती है और वो शूट करके इनकी गाड़ी को रोकने वाला होता है कि तभी उनकी गाड़ी में से इमॉर्टन की एक वाइफ बाहर आ जाती है और कहती है कि अगर इसे कुछ हुआ तो मैं भी मारी जाऊंगी, मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा है। अब कहीं बच्चा मारा ना जाए इसी चक्कर में वो शूट नहीं करता, मगर पीछे हुए धमाकों की वजह से गाड़ी वाइब्रेट हो जाती है और उसकी वाइफ नीचे ही गिर जाती है। तो बाकी सारी की सारी जो वाइफ्स होती है वो मैक्स को कहती है कि हमें जाकर लाजवाब को बचाना होगा, मतलब उस लेडी का नाम लाजवाब होता है। जहाँ पर मैक्स कहता है कि वो गिरकर टायर के नीचे आ गई, मारी गई होगी, पीछे जाना मौत को दावत देना है, एक के चक्कर में सब मारे जाएंगे। और अब नहीं चाहते हुए भी उसे छोड़ देते हैं। वहीं पर इमॉर्टन को जब अपनी गिरी वाइफ मिलती है तो वो बहुत ज़्यादा दुख दर्द में होता है, क्योंकि उसने इतने सालों तक एक हेल्दी बच्चा पाने के लिए अपनी इतनी सारी लुगाइयों को अपनी कैद में रखा हुआ था और एक छोटी सी गलती की वजह से आज उसको ये भरपाई करनी पड़ रही है। तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और अपनी पूरी की पूरी टीम को उनके पीछे भिजवा देता है कि मार दो सालों को जान से। एंड अगेन यहाँ पर बहुत दमदार फाइट वगैरह होती है। इसी बीच ये पहाड़ी दर्रे तक भी पहुंच जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये लोग बड़ा सा ब्लास्ट करवा देते हैं, जिस चक्कर में इनका टैंक तो हो जाता है बर्बाद और ये लोग अब इमॉर्टन जो की ही गाड़ी में बैठकर आगे जाने लगते हैं। इसी बीच इनकी फाइट इमॉर्टन से भी होती है, मगर उसके मास्क को ये लोग टायर में लपेट देते हैं, क्योंकि वो मास्क से ही सांस लिया करता था तो वो भी मारा जाता है। अब एट the end ये सभी अपनी जान बचाकर आ चुके होते हैं अर्श किले में। अब इनका प्लान ये था कि नक्स सभी लोगों को ये बताएगा कि मैं लेकर के आया हूँ इमॉर्टन जो की पांच वाइफ्स को, जिसमें जिसमें फ्यूरी और इसी के साथ मैक्स ने मेरी मदद करी है, तो हमें ऊपर तक जाने का रास्ता मिल जाएगा और फिर तो ऊपर हम सत्ता हथिया ही लेंगे, क्योंकि ये सारी रानियां ही तो हैं। और फाइनली इनका ये प्लान काम कर जाता है। ये लोग आराम से ऊपर पहुंच जाते हैं और फिर ऊपर जो बाकी की रानियां इन नई रानियों का इंतजार कर रही थी वो पानी खोल देती है और यहाँ के लोगों को पानी मिल जाता है। और फ्यूरी का जो सपना था हरी घाटी पर जाने का, अच्छे पेड़ पौधे जीव जंतु देखने का, तो अब जब पानी नीचे आ जाएगा तो ये सारी उसकी ख्वाहिशें वैसे भी पूरी हो जाएगी। मगर मैक्स उसके साथ में ऊपर नहीं आ पाता और इस मूवी के एंड में हम देख पाते हैं कि मैक्स एक सच्चाई की राह पर एक अलग जगह निकल जाता है, यानी कि इस फ्रेंचाइजी का third part Mad Max the Wasteland जरूर आएगा। I hope guys की वीडियो एक्सप्लेनेशन आप लोगों को पसंद आई हो और अगर आई है then do comment, share and like this video. और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरीके की वीडियोस बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा टाइम और पेशेंस लगता है। कई बार चैनल पर स्ट्राइक आ जाती है, बहुत सारे वीडियो डीमोनिटाइज हो जाते हैं, क्लेम के चक्कर में हम पैसा कमा नहीं पाते, मगर एडिटर्स को हमारा पैसा जाता रहता है। तो अगर आप लोगों को मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को वॉच कीजिए। इसके अलावा भी अदर चैनल्स पर टोटल तीन हज़ार वीडियोज़ हैं, मतलब रोज़ एक वीडियो भी देखोगे तो भी तीन चार साल तक देख नहीं पाओगे। तो प्लीज़ आज से हेल्प करना शुरू कर दो ताकि आप लोगों को मिले बढ़िया टॉप क्वालिटी कंटेंट और हमें मिले अच्छी यूट्यूब पर growth. Thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।